I am SUDARSHAN GUPTA, Government Excellence Higher Secondary School number 1, Shivpuri. प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन यानी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। देखिए आज हम example 5 tan inverse cos x upon 1 minus sine x को सरलतम रूप में लिखना देखेंगे कि इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में हम कैसे कन्वर्ट करते हैं। इसके लिए टेन इनवर्स इसको हम साइन में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि कॉस में इधर देखें वन प्लस कॉस एक्स या वन माइनस कॉस एक्स का फॉर्मूला होता है। वन प्लस कॉस एक्स का कितना होता है two cos square x by two और वन माइनस कॉस एक्स का होता है two sine square x by two. तो कॉस के साथ में वन प्लस या वन माइनस होना चाहिए, इसमें कॉस सिंगल है और साइन तो सिंगल होता है तो साइन का तो फॉर्मूला बन जाता है, साइन एक्स का फॉर्मूला हो जाएगा two sine x by two cos x by two. तो साइन सिंगल होना चाहिए तो हमें इजी पड़ता है। तो यहाँ पे साइन को, यहाँ पे कॉस को साइन में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा साइन नाइन्टी माइनस एक्स यानी pi by two minus x sine ninety minus theta cos theta होता है। और ऐसे ही यहाँ पर हम कॉस में कन्वर्ट कर दें कॉस नाइन्टी माइनस एक्स, तो cos ninety minus x sine x हो जाएगा। इससे क्या होगा टेन इनवर्स और जो साइन इसको पूरे को थीटा मान लें तो साइन थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा टू साइन और ये आपका थीटा बाय टू और कॉस थीटा बाय टू, ये हमारा पूरा थीटा हो गया था। तो साइन थीटा का two sine theta by two cos theta by two. इस प्रकार से वन माइनस कॉस थीटा, इसको थीटा मान लिया तो वन माइनस कॉस थीटा का हो जाएगा two sine square theta by two. तो इस प्रकार से हमारा वन माइनस कॉस थीटा का होता है two sine square theta by two. तो ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा और एक साइन वाला कैंसिल हो जाएगा। इससे हमारे पास बचेगा कितना, इसको देखें टेन इनवर्स ऊपर बचेगा कॉस अब हमारे पास बचेगा क्या, तो टेन इनवर्स और ऊपर कॉस, इसका अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा pi by four minus x by two upon में साइन, इसका अंदर प्रोडक्ट कर देंगे pi by four minus x by two. तो cos upon sine cot हो जाएगा टेन इनवर्स और जो हो जाएगा cot pi by four minus x by two. क्योंकि हमने देखा बाहर टेन है अंदर कॉट है, तो इस अंदर कॉट को हम टेन में कन्वर्ट करें कैसे, टेन नाइन्टी यानी पाई बाई टू माइनस ये पूरा आपका थीटा एक्स बाय टू। तो tan ninety minus theta cot theta होता है, तो टेन से टेन हमारा कैंसिल हो जाएगा और इससे जो वैल्यू आएगी वो आएगी pi by two minus pi by four minus x by two. इसको हम सिंप्लीफाई करें, सिंप्लीफाई करेंगे, माइनस का प्रोडक्ट करके pi by four minus minus plus हो जाएगा और x by two, pi by two में से पाई बाई फोर जाएगा तो पाई बाई फोर बचेगा, क्योंकि इसका एलसीएम ले लेंगे तो इसका फोर एलसीएम आएगा, तो फोर में टू का डिवाइड करेंगे टू, तो ऊपर टू पाई हो जाएगा, टू पाई में से पाई जाएगा pi, pi by four plus x by two, इसका सिंप्लीफाई फॉर्म हो जाएगा। तो जी हम इसको सरलतम रूप में इस प्रकार लिख सकते हैं। इसमें हम प्रश्नावली दो दशमलव दो का पांचवा क्वेश्चन लेकर आए हैं। इसको हमें सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है। Tan inverse under root one plus x square minus one upon x, इसको सिंपलेस्ट या सरलतम रूप में लिखना है। इसके लिए हम एक्स की जगह पर थोड़ा सा मुझे बता दें, कुछ ट्रिक्स हैं कि कहीं पर रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर लिखा है, वन माइनस एक्स स्क्वायर लिखा है या एक्स स्क्वायर माइनस वन लिखा है। तो यदि ऐसा लिखा है तो एक्स की जगह पर टेन थीटा या कॉट थीटा लिखेंगे, क्योंकि one plus tan square x की टेन लिखें तो one plus tan square sec square बन जाएगा और one plus cot square cosec square बन जाएगा, तो टेन या कॉट लिख सकती हैं। ऐसा हो तो एक्स की जगह पर हम साइन थीटा या कॉस थीटा लिख सकती हैं, क्योंकि one minus sine square cos square बन जाएगा और one minus cos square sine square बन जाएगा। और यदि ऐसा है तो हम एक्स की जगह पे सेक थीटा या कोसेक थीटा लिख सकते हैं। इस प्रकार से कुछ ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं तो हम x के जगह पर क्या क्या लिखते हैं हमें एक आइडिया मिल जाता है। क्योंकि हमारा वन प्लस एक्स स्क्वायर वाला है तो x की जगह पे हम टेन थीटा लिखेंगे। तो लिखेंगे हम इसमें put x equal tan theta. इससे थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन इनवर्स एक्स। बाद में हमें लिखने में इसकी सहायता ज़रूरत पड़ेगी। अब हम x की जगह टेन थीटा इसमें लिखेंगे तो ये हो जाएगा हमारा tan inverse root one plus tan square theta. X की जगह पे हमने टेन थीटा लिख दिया, माइनस वन अपॉन एक्स की जगह पर टेन थीटा। अब हम इसका इसकी आइडेंटिटी बनाएंगे तो tan inverse one plus tan square sec square हो जाएगा, जो कि रूट से बाहर आके सेक थीटा हो जाएगा, minus one upon tan theta. इसको हम साइन और कॉस में कन्वर्ट कर लेंगे तो ये सेक थीटा हो जाएगा वन अपॉन कॉस थीटा और टेन थीटा हो जाएगा sine theta upon cos theta. इस प्रकार से हम ऊपर एलसीएम ले लेते हैं तो इसका एलसीएम आएगा कॉस थीटा और जो नीचे कॉस थीटा है तो एलसीएम से एलसीएम डायरेक्ट हम काट रहे हैं तो जी एलसीएम के बाद वो कटेगा, तो पहले एलसीएम लेंगे तो जी कॉस थीटा इधर पहुंच जाएगा, कॉस थीटा और अपन जी साइन थीटा, और इसका जो एलसीएम था वो इस कॉस थीटा से कैंसिल हो जाएगा, वो हमने डायरेक्ट कर दिया। अब हम देखें वन माइनस कॉस थीटा, इससे पहले हमने जो क्वेश्चन किया था उसमें हमने आइडेंटिटी का उपयोग किया था। वन माइनस कॉस थीटा का क्या होता है, two sine square theta by two. ऐसे यहाँ पे प्लस होता तो ये two cos square theta by two हो जाता। साइन थीटा का होता है two sine theta by two into cos theta by two. So two से टू कैंसिल हो जाएगा, एक साइन थीटा बाई टू से एक sine theta by two cancel हो जाएगा, जो बचेगा वो बचेगा sine theta by two upon cos theta by two. Sine upon cos tan हो जाएगा और यह आ जाएगा tan inverse Tan theta by two, tan से टेन इनवर्स से टेन कैंसिल हो जाएगा, थीटा बाई टू और वन बाई टू, और जो थीटा हमने निकाला था थीटा की जगह पर हम टेन इनवर्स एक्स लिख देंगे, क्योंकि थीटा आपका टेन इनवर्स एक्स था। इस प्रकार से जो आपका सिंपलेस्ट फॉर्म हो जाएगा, एंस यानी अतः, इसलिए tan inverse one plus x square minus one upon x equal one upon two tan inverse x, जिसका सरलतम रूप या सिंप्लीफाई फॉर्म है। Exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 8, इसमें हमें tan inverse cos x minus sine x upon cos x plus sine x को सिंपली सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है। नहीं यहाँ पे लिख दें, इसमें क्या करना है हमें, सरलतम रूप में लिखो। सरलतम रूप यानी सिंपलेस्ट फॉर्म, सिंपलेस्ट फॉर्म में इसमें लिखना है हमें। इसके लिए हम क्या करेंगे, जो क्वेश्चन दिया है इसमें सबसे पहले जो न्यूमरेटर है, अंश है, अंश यानी न्यूमरेटर, उसमें से कॉस एक्स कॉमन निकालेंगे। क्योंकि इसमें कॉस एक्स है तो कॉस एक्स कॉमन निकाल आएगा तो वन बचेगा। इसमें कॉस एक्स है ही नहीं है और हम कॉस एक्स कॉमन निकाल रहे हैं तो वो अपॉन में चला जाएगा, क्योंकि हम कॉमन निकालते हैं। कॉमन निकालने का मतलब होता है कि हम उसमें डिवाइड कर रहे हैं। यदि हम कॉस एक्स का वापस इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कॉस एक्स का वन में करेंगे कॉस एक्स आ जाएगा, और कॉस एक्स का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कॉस से कॉस कैंसिल होकर वही साइन आ जाएगा। इसका मतलब है कि हम ऊपर वाली न्यूमरेटर यानी अंश को ऐसे लिख सकते हैं। इसी प्रकार हम डिनोमिनेटर यानी हर में से भी कॉस एक्स कॉमन निकालेंगे तो इसमें वन बचेगा और साइन एक्स के अपॉन में कॉस एक्स आ जाएगा, और जो हमने कॉमन निकाला था वो कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद में जो बचेगा उसको लिखते हैं, तो क्या बचेगा, one minus sine x upon cos x tan x हो जाएगा, और one plus sine x upon cos x ये भी टेन एक्स हो जाएगा। अब चूँकि टेन का फॉर्मूला हम जानते हैं तो यहाँ पे एक स्टेप और हम बढ़ा दें कि वन प्लस यहाँ पे हम वन का मल्टीप्लाई कर दें, फॉर्मूला बनाने के लिए, क्योंकि वन का टेन एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो वो टेन एक्स ही आएगा। इसका मतलब है कि हम ऊपर वाले स्टेप को ऐसे लिख सकते हैं। इससे हमें फ़ायदा क्या होगा, क्योंकि टेन पाई बाई फोर की वैल्यू वन होती है। टेन पाई बाई फोर यानी tan forty five, tan forty five की वैल्यू वन होती है, तो वन की जगह पर हम टेन फोर्टी फाइव लिख सकते हैं। एक यहाँ पर लिखेंगे, एक यहाँ पर लिखेंगे, इस जगह नहीं लिखेंगे, ये ध्यान रखना, क्योंकि हमें फार्मूला बनाना है और फार्मूला आपको लर्न होगा तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगी कि फार्मूला कैसे बनता है। तो पहले हम लिखते हैं, इसके बाद देखेंगे। टेन, ये वन की जगह पर हमने लिख दिया टेन पाई बाई फोर, इसको हमने ऐसा ही का ऐसा लिख दिया। वन प्लस इस वन की जगह पर फिर से हम टेन पाई बाई फोर लिख दें और ये टेन एक्स ऐसा ही रहने दें। अब देखें, यदि हम इसको ए मान लें, पाई बाई फोर को क्या मान लें, ए, और एक्स को बी मान लें, यानी ए मान लें पाई बाई फोर को और एक्स को बी मान लें, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, tan A, tan A minus tan B upon one plus tan A और टेन बी। ये फॉर्मूला बन गया। ये किसका होता है, टेन ए माइनस बी का। टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है। तो हमने ये टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला जो बन जाएगा यदि हम टेन जो पाई बाई फोर को ए मान लें, लिखते नहीं है साइड में हमने बता दिया कि यदि हम पाई बाई फोर को ए मान लें और एक्स को बी मान लें तो tan A minus tan B upon one plus tan A tan B, जो टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पर हम लिखें टेन इनवर्स, और ये फॉर्मूला बन गया टेन ए माइनस बी का। तो ए की जगह पे तो चूंकि हमारा पाई बाई फोर था, ए माइनस और बी, बी की जगह पर एक्स था, टेन इनवर्स से टेन कैंसिल हो जाएगा, pi by four minus x. इस प्रकार से जो आएगा वो हमारा जो क्वेश्चन है उसका सिंपलेस्ट फॉर्म या सिंप्लीफाई रूप है, सरलतम रूप है।
ये तीनों प्रश्नों के स्क्रीनशॉट हमने यहाँ पर दे रखे हैं।